हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटिप चैनल जी के ट्रैक पर दोस्तों आज इस वीडियो में हम करेंट का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने वाले हैं जो है शिखर सम्मेलन 2024 देखिए यह मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके अपकमेंग ए परमाणू ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2024 कहां आयोजित किया गया मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए ब्रुजेल्स बेल्जियम में पहला परमाणू ऊर्जा सिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था देखिए शिकर सम्मेलन की वैवस्था अंतरास्तिय परमाणू ऊर्जा एजेंसी आई एए और बेल्जियम द्वारा सहयोगात्मक रूप से की गई थी इसका उद्देश क्या था तो शुद्ध शूनी उत्सर्जन और सतत विकास लक्षों को प्राप्त करने में परमाणू ऊर्जा का उपियोग ये इसका ख्याले विएना उस्ट्रिया में स्तिध है वर्तमान निदेशक है इसके राफेल मारियानो ग्रास ये पूरी बाते आपको आईए एक के बारे में याद रखनी है नौवे राइसीना डायलोग 2024 का आयोजन कि शहर में किया गया तो यहां पर देखिए इसका करेक्ट आंसर ह जाएगा ए नई दिल्ली भारत में नौवे राइसीना डायलोग 2024 का आयोजन किया गया देखिए संसकरन कौन सा था तो नौवा था आयोजन कहां पर हुआ है नई दिल्ली में हुआ है इसके मुख्य अतिती कौन थे तो क्वारी कोस मित्सो ताकिस जुग्रीश के प्रधान म ही तो मोस्त इंपोर्टन्टसें से बारे में आपको ये याद रखना है भारत का पहला भारत STEAM वाइलर एकश्पोर 2024 का आयोजन कहां किया गया यहां पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी-गोहाटी असम में भारत का पहला भारत STEAM वाइलर एक्सपोर 2024 का आयोजन किया गया देखिए आयोजन कहां पर हुआ है गौहाटी असम में उद्देश क्या था इसे रखने का तो स्टीम वाइलरों पर निर्भर छेत्रों की बृद्धी और दक्षता को पढ़ाने के उद्देश से ये सम्मेलन किया गया था फर्वरी 2024 में आयोजित होने वाले साथवे हिंद महाशागर सम्मेलन में भारत का प्रतिनदित्व किस ने किया most important है ये करेक्ट ओप्चिन हो जाएगा ए एस जैशंकर की द्वारा भारत का प्रतिनी दित्व किया गया था सात्वे हिंद महासागर सम्मेलन में देखिए आयोजन कहां पर हुआ था इसका तो आस्ट्रेलिया में कौन सा संसकरण था सात्वा संसकरण था भारत का प्रतिनी दित्व कि क्या था एस जैशंकर जो हमारे विदेश मंत्री है उनके द्वारा इस सम्मेलन का विशे क्या था तो टुवार्ट सा स्टेबल अन सस्टेनेबल इंडियान ओशियन यह इसका विशे रहा है जो बहुत पूछा जाता एक्जाम में आपको यह याद रखना है किस राज्य में इ 2024 का आयोजन किया गया यह उत्सब विकलांग वैक्तियों के लिए भारत का पहला समावेशी तहवार है तो क्योंकि यह पहला है और विकलांग वैक्तियों के लिए है तो हो सकता एक्जाम में पूछ लिया जाए आपको यह याद रखना है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में देश का सबसे बड़ा स्टार्ट अप महा कुम्ब का उधगाटन किया Most Important, Correct Option हो जाएगा ए नई दिल्ली में प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा स्टार्ट अप महा कुम्ब का उधगाटन किया गया है देखे स्टार्ट अप महा कुम्ब का आगाज 18 मार्च को नई दिल्ली के भारत मंडपम में हुआ था इसकी थीम रखी गई थी भारत इनोवेट्स स्टार्ट अप महा कुम्ब भारत का सबसे बड़ा और अपनी तरह का पहला स्टार्ट अप इवेंड है तो आपको यह याद रखना है क्योंकि मोस्ट इंपोर्टेंट है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी के द्वारा 27 वे रास्टिये युवा महतसव का उधगाटन किस राज्य में किया गया करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका हो जाएगा ए नासिक महरास्ट में 27 वे रास्टिये युवा महतसव का उधगाटन किया गया देखे आयोजन का हुआ है नासिक महरास्ट में युवा महतसव की थीम क्या रही है तो विक्सित भारत श्लैस 2047 युवा के लिए युवा द्वारा ये इसकी थीम रही और थीम आपको जरूर से याद रखनी है क्योंकि पूछी जाती है एक्जाम में इसमें 15 युवाओं को रास्टिय युवा पुरुसकार से सम्मानित भी किया गया है जन्वरी 2024 में किस राज्य में नौवे भारत अंतरास्टी विज्ञान महतसब 2023 का आयोजन किया गया तो करेक्ट आप्शन हो जाएगा हरियाना में नौवे भारत अंतरास्टी विज्ञान महतसब का आयोजन किया गया था देखें भारत अंतरास्टी विज्ञान महुटसब IISF 2023 का नौवा संसकरण हरियाणा के फरीदाबाद में आयोजित किया गया इस महुटसब का विज्ञान और प्रौध्योगी की सारवजनिक आउट्रिच ये इसकी थीम रखी गई थी और IISF 2023 में विज्ञानिक सपलताओं और उनकी उपलब्दियों को प्रदर्शित करने के लिए 17 अलग-अलग विज्ञान को शामिल किया गया था ये most important है पूछा जाता एक्जाम में आपको याद रखना है जी सैवन शिकर सम्मेलन 2023 कहां आयोजित किया गया ये भी most important है correct option हो जाएगा ए जापान में जी सैवन शिकर सम्मेलन आयोजित किया गया देखिया आयोजन कहा हुआ है तो हिरोशिमा शहर जापान में इसका कौन स इसका तो 49 संस्करन था ये भारत की अद्यक्षिता किसने की नरेंद्र नरट मोदी प्रधान मंतरी थार से द्षड आयोजन किया है most important correct option हो जाएगा ए पैरिस फ्रांस ने सुडान पर अंतरास्टिय मानोतावात सम्मेलन का आयोजन किया है देखे सुडान की सेना और विद्रोही अर्ध सैनिक बल rapid support forces के बीच युद्ध में फसे सुडान के लोगों के लिए धन जुटाने के लिए फ्रांस की राजदानी पैरिस में सुडान और पडोसी देशों के लिए एक अंतरास्टिय मानविय सम्मेलन आयोजित किया गया था यहां सम्मेलन संयुक्त रास्ट की धन राशी के अपील के जवाब में आयोजित किया था तो most important है पूछा जा सकता है आपको यह याद रखना है पुलिष महानिदेशकों और महानिरक्षकों का 58 अखिल भारतिय सम्मेलन जनवरी 2024 को कहां आयोजित किया गया most important यह बी correct option हो जाएगा जैपुर राजिस्थान में इसे आयोजित किया गया देखे प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने राजिस्थान इंटरनेशनल सेंटर जैपुर में आयोजित पुलिस महानिदेशक और पुलिस महानिरक्षकों के 98 अखिल भारतिय सम्मेलन में भाग लिया इस मौके पर प्रधार मंत्री ने नए अपराधिक कानून की शुरुआत पर चर्चा करते हुए कहा कि कानूनी अपराध न्याय प्रणाली में एक आदश बदलाओ लेकर वो आएंगे तो यह मोस्ट इंपोर्टेंट है आपको यह याद रखना है कौन से नंबर का था तो 58 याने कि 58 नंबर का यह था मानो अधिकार की सार्व भॉमिक घोशना पर 75 अंतरास्तिय सम्मेलन का उधगाटन कहां किया गया करेक्ट आपशन हाप पर हो जाएगा भी भूवनेश वर उडीशा में 75 अंतरास्तिर सम्मेलन का उधगाटन किया गया सार्व भॉमिक मूले और रास्तिय वस्त विक्ताय भाष्तिय संदर्व मनो अधिकारो की सार्व भॉमिक घोश ना की खोज ये इसका विश्य रखा गया था इस सम्मेलन का भारतिय सेना के तीन अंगों के बीच संयुक्ता और एकी करण प्रयासों को बढ़ावा देने के लिए प्रथम परिवर्तन चिंतन सम्मेलन 2024 कहां आयोजित किया गया तो करेक्ट अप्षन हो जाएगा नई दिल्ली में यह आयोजन किया गया था देखिए परिवर्तन चिंतन एक अग्रणी त्री सेवा सम्मेलन है इसका आयोजन आट अप्रैल 2024 को नई दिल्ली में किया गया था इस एक दिवसी सम्मेलन की अध्यक्षता अनिल चोहान जो हमारे CDS हैं उनके द्वारा की गई थी तो यह सभी पॉइंट आपको याद रखना है most important है भारत की सबसे बड़ी और अपनी तरह की पहली गतिशीलता प्रदर्शनी भारत Mobility Global Expo 2024 का आयोजन कहां किया गया तो correct option हो जाएगा भी भारत मंडपम नई दिल्ली में भारत Mobility Global Expo 2024 का आयोजन किया गया देखिए प्रध प्रशनी भारत Mobility Global Expo 2024 में एक कारिक्रम में संभोधित किया भारत Mobility Global Expo 2024 Mobility और Automobile मूलिश रंखलाओं में भारत की शमताएं भी दिखाई गई है वर्श 2024 के लिए प्रथम सेना कमांडर सम्मेलन कहां आयोजित किया गया तो correct option हो जाएगा बी नई दिल्ली में प्रथम सेना कमांडर सम्मेलन आयोजित किया गया था देखे आयोजित कैसा हुआ है तो hybrid mode में इसका आयोजित हुआ है पहले virtual सम्मेलन हुआ 28 March 2024 को उसके बाद भौतिक सम्मेलन हुआ एक और दो अप्रेल 2024 को नई दिल्ली में सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की तो जनरल मनोच पांडे जो थलसेना अध्यक्ष है उनके द्वार इस सम्मेलन की अध्यक्षता की गई थी अप्रेल 2024 को पहला अमेरिका जपान फिलिपिन्स सिखर सम्मेलन कहां शुरू हुआ तो यहां पर करेक्ट आप्शन हो जाएगा बी वाशिंग्टन अमेरिका में पहला अमेरिका जपान फिलिपिन्स सिखर सम्मेलन आयोजित किया ग को बढ़ावा देने और चीन के बीच भारत प्रशान छेत्र में शांती और सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए सयोग पर चर्चा किये गई यह जो सम्मेलन था इसमें तो आपको यह भी आद रखना है क्योंकि मोस्ट इंपोर्टेंट है किस देश में साथवे म्यूनिक स सुरक्षा सम्मेलन का आयोजन किया गया देखिए म्यूनिक सुरक्षा सम्मेलन एक वार्शिक अंतरास्तिय मंच है जो महत्पून सुरक्षा और विदेश नीती मामलों पर चर्चा और समधान के लिए समर्पित है इसमें भारत का प्रतिनिदित्व एस जैशंकर जो हमारे विदेश मंत्री है उनके द्वारा किया गया था वर्श 2023 में अंतरास्तिय सौर गटबंधन आई एस ए की छटी बैठक कहां आयोजित हुई अंतरास्तिय सौर गटबंधन की छटी बैठक हुई है देखे आयोजन हुआ है भारत मंडपम नई दिल्ली में बैठक की अध्यक्षिता आर के सिंग जो केंद्रिय उर्जा और नवीन एवं नवीने करण उर्जा मंत्री है इनके द्वारा बैठक की अध्यक्षिता की गई आठवे वैश्विक प्रोध्योगी की सम्मेलन 2023 की मेजवानी किस देश ने की तो करेक्ट ओप्चन हो जाएगा सी भारत के द्वारा आठवे वैश्विक प्रोध्योगी की सम्मेलन 2023 की मेजवानी की गई देकि मेजवानी किसके पास है भारत के इसकी थीम क्या रखी गई तो जियो पॉलिटिक्स ऑफ टेकनोलोजी प्रद्योगी की भूर राजनीती इसकी थीम रखी गई इस सम्मेलन में डाटा प्राइवेसी एक्सपोर्ट कंट्रोल और राजनीती को प्रभावित करने वाली टेकनोलोजी पर चर्चा की गई तो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहा य करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा भारत मंडपम नई दिल्ली में कृत्रिम बुद्धी मता या आर्टिफिशल इंटेलिजेंस पर वैश्विक भागीदारी शिखर सम्मेलन का अयोजन किया गया था देखिए भारत वश्च ट्वेंटी ट्वेंटी पॉर का जीपी एई सम्मेल नहीं है क्योंकि यह पूछी जा सकती है किस आई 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 टी के द्वारा अखिल भारती अनुसंधान विद्वान शिखर सम्मेलन ट्वेंटी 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 पॉर का आयोजन किया गया तो मोस्ट इंपोर्टेंट है यह क्वेस्टिन यहाँ पर करेक्ट ऑप्च पराई को दिखाना इस सम्मेलन में नवींतम खोजों और नवचारों पर प्रकाश डाला गया और बिभिन अनुसंधान शेत्रों में नवींतम प्रगति को प्रदर्शित किया गया तो मोस्ट इंपोर्टेंट रहा यह आपको यह जरूर से याद रखना है केंद्रिय मंतरी अनुराक सिंग ठाकुर ने कहा मार्च 2024 को सांसत खेल महाकुंब 3.0 के तीसरे चरण का शुभारंब किया तो मोस्ट इंपोर्टेंट है यह करेक्ट ऑप्चन हो जाएगा दी बिलासपूर हिमाचल माचल प्रदेश का जो बिलासपूर है वहाँ पर इसका आयोजन किया गया देखे केंद्रिय मंत्री मानिय अनुराक सिंग ठाकुर ने 5 मार्च 2024 को बिलासपूर इस्तित लुहुडू क्रिकेट ग्राउन में सांसत खेल महाकुंब 3.0 का भव्य शुभारंब किया इस अफसर पर मुख्य अथिती की रूप में भारतिय क्रिकेट टीम के कप्तान रोहि सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया करेक्ट अप्शन हो जाएगा भी गोहाटी असम में पहली बार डिजीटल इंडिया फ्यूचर स्किल्स शिकर सम्मेलन का आयोजन किया गया देखे इलेक्ट्रोनिक्स और आईटी मंत्राले ने 15 फरवरी 2024 को गोहाटी में प्रथम डिजीटल का फ्यूचर स्किल्स शिकर सम्मेलन आयोजित किया उधगाटन राजीव चंदरशेखर के द्वारा किया गया जो केंद्रिये इलेक्ट्रोनिक्स और सूचना प्रध्योगी की और कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री है इनके द्वारा इसका उधगाटन किया गया कौन प्रसा देश जुलाई 2024 में पहली बार युनसको की विश्व धरोवर समीति की मेजवानी करेगा तक नई दिल्ली में युनसको की विश्व धरोवर समीति की अध्यक्षता और मेजवानी करेगा UNESCO की विश्व धरोर समीती का चियालिसवा सत्र नई दिल्ली में आयोजित किया जाएगा UNESCO के बारे में देख लेते हैं देखें पूरा नाम है United Nations Educational Scientific and Cultural Organization इसका मुख्याले Paris, France में स्थित है इसकी स्थापना 16 नवंबर 1945 को ही थी इसके प्रमुख है वर्तमान प्रभुक आंद्रे अजेलो इसके वर्तमान प्रमुख है तो इतना आपको याद रखना है UNESCO के बारे में सोल्वा विश्व भविश्य उर्जा शिखर सम्मेलन का आयोजन कहां किया गया तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा अबुधाबी सयुक्त अरब अमिरात में सोल्वा विश्व भविश्य उर्जा शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया देखिए आयोजन अबुधाबी UAE में हुआ है और उद्देश क्यास का वैश्विक जलवायू कारवाही नवीनी करन उर्जा उर्जा सुरक्षा और सतद विकास जैसे प्रमुक मुद्दों पर बातचीत को बढ़ावा देना इस सम्मेलन का उद्देश रहा है 28 वा सयुक्त रास्त जलवायू परिवर्तन सम्मेलन 2023 जिसे हम कॉप 28 कहते हैं कहां आयोजित किया गया तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इसका डी दुबाई UAE या संयुक्त रव अमिरात में कॉप 28 का आयोजन किया गया देखे आयोजन का हुआ है दुबाई में हुआ है संयुक्त रव अमिरात में उद्देश क्या था इस आयोजन का तो सरकारों को वैश्विक तापमान व्रिद्धी को सीमित करने और जलवायू परिवर्तन से जुड़े प्रभाव के अनुकूल नीतियों पर सहमत होना ये इ देंद्र मोदी के द्वारा भारत की और सिसके अध्यक्षता की गई है विश्व सरकार शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहां किया गया मोस्ट इंपॉर्टन क्वेशन करेक्ट ऑप्चन हो जाएगा डी दुबई UAE में विश्व सरकार शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया देख शिखर सम्मेलन का विश्य क्या था दो भाविश्य की सरकारों को आकार देना यह इस सम्में पाधर कि आयोजन कहा होगा भारत में देखिए जो कौड है यह इसमें कौन-कौन शामिल है तो भारत अमेरिका आस्ट्रेलिया और जपान देशों का समू है कौड आपको यह चारों कंट्री के नाम याद रखने है क्योंकि एक्जाम में बहुत जादा पूछ जाते हैं नाटो शिकर सम्मेलन 2023 कहां आयोजित हुआ है तो करेक्ट अप्शन हो जाएगा डी वीनियस लुथी आनिया में नाटो शिकर सम्मेलन 2023 का आयोजन किया गया है देखिए कौन सा संसकरन था यह तो तैतिस्वा संसकरन था इस सम्मेलन में युक्रेन और स्वेडन पर चल रहे है रूसी आक यह नाटो का पूरा नाम है इसकी स्थापना चार अप्रेल 1949 को हुई थी इसका मुख्याले ब्रुजेल बेल्जियम में इसके वर्तमान महा सजेव हैं जैन्स स्टोल टेन वर्ग यह आपको याद रखना है क्योंकि सभी जितने पैक्ट कहां पर दिये हैं सभी मोस्ट इंप देखे बारवा विश्व हंदी सम्मेलन का आयोजन फिजी के नाडी शहर में हुआ इसका आयोजन विदेश मंत्राले भारत सरकार ने फिजी सरकार के सहयोग से किया था यह संस्करन कौन सा था बारवा था और इसकी थीम क्या थी तो हिंदी ट्रेडिशनल नॉलेज टू आर और विक्स के वर्तमान सदसे कौन है तो ब्राजील, रूज, भारत, चीन और दक्षिन अफरिका ये वर्तमान सदसे हैं ब्रिक्स के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ग्लोबल टेक्स्टाइल एक्सपो भारत टेक्स 2024 का उधगाटन कहां किया मोस्ट इंपोर्टेंट करेक्ट आप्चन यहां पर हो जाएगा ए नई दिल्ली में इसका उधगाटन किया गया है मोदी जी के द्वारा देखे भा भारत टेक्स का मतलब है भारत टेक्स्टाइल यह कपड़ा की शेत्र में एक वैश्विक सम्मेलन है भारत टेक्स 2024 भारत की सम्रिद्ध सांस्कृतिक विरासत और कपड़ा परंपराओं से लेकर नवींतम तकनिकी नवाचारों तक संपूर्ण कपड़ा उध्योग मूल श् अमेरिका में सयुक्त रास्ट जल सम्मेलन आयोजित किया गया देखे इसकी थीम क्या थी अवर वाटर शेड मूमेंट यूनाइटिंग दवर्ल्ड फॉर्टर ये इसकी थीम रखी गई थी इसका उद्देश क्या था तो अंतरास्टी जल सम्मंदी लक्षों और के लिए वर्ष 2030 एजिंडा में सूची वद्द है उसके लिए भारत की और से अध्यक्षिता किसने की है तो गजेंद्र सिंग शेखावत जल शक्ती मंत्री है उन्होंने भारत की और से इसकी अध्यक्षिता की थी हिंद महासागर रिम एस्सोशियेशन आयो आरे मंत्री पर पर हुआ कोलंबो श्री लंका में हिंद महासागर रिम एस्सोशियेशन एक अंतर सरकारी संगटन है इसकी स्थापना साथ मार्च उन्निस सो संत्यानवे को की गई थी वैश्विक कौशल सिखर सम्मेलन 2023 का चौदवा संसकरन कहा आयोजित हुआ इसकी थीम क्या रखी गई थी तो बिल्डिंग स्किल्स एमपॉर्वरिंग यूथ क्रियेटिंग दा फ्यूचर ये इसकी थीम रखी गई थी थीम बहुत जादा पूछी जाती है आपको याद रखना है भारत में पहली बार पांचवे विश्व कॉफी सम्मेलन 2023 का आयोजन कहां किया गया गया बैंगलूरू में विश्व कॉफी सम्मेलन का आयोजन किया गया था देखे इसकी थीम क्या रखी गई तो प्रमोटिंग सस्टेनेबलिटी थूरू सर्कुलर एकोनॉमी एंड रिजनरेटिव एग्रिकल्चर ये इसकी थीम रखी गई उद्देश क्या था ये कॉफी बैपार को बढ़ावा देने और कॉफी उत्पादक और उभोग करने वाले देशों की बीच सहयोग को बढ़ावा देने के लि करेक्ट ऑप्चन हो जाएगा भी भारत भारत ने वैश्विक बॉद्द सम्मेलन जो पहला था उसकी मेजवानी की है देखिए आयोजन इस्तल क्या रहा है नई दिल्ली भारत इसकी थीम क्या रही है तो रिस्पॉंस इस तू कंटेंपररी चैलेंज फिलोसॉफी टू प्र नई दिल्ली भारत में 22 विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया देखिए शिखर सम्मेलन में जलवायू परिवर्तन सतत उत्पादन उर्जा संक्रमांड वैस्विक साजा संसाधन और उसकी सुरक्षा जैसे ब्रहत विश्यों पर चर्चा की गई इसकी थी थी तो मैन स्ट्रीमिंग सस्टेनेबल डैबलपमेंट एंड क्लाइमेट डिस आयलेंस फॉर कलेक्टिव एक्षिन ये इसकी थीम रखी गई थी मोस्ट इंपोर्टेंट है सभी की थीम बहुत पूछी जाती है आपको यह जरूर से याद रखना है 2023 में विश्व स्वास्त संवेलन कहां यजломत हुआ मोस्ट इंपोर्टन क्वेशन करेक्ट उप्षन और जर्म सिखर संयलन का आयोजन किया गया देखे इस सम्मेलन में भारत की तरफ से केंद्रिय स्वास्त और परिवार कल्यान राज्य मंत्री भारती प्रवीन पवार ठीके यहां पर हो जाएगा भारती प्रवीन पवार ने वर्चुली भाग लिया इस थीम क्या इसका जो थीम था वो था our defining year for global health action देखे थीम बहुत ज हो जाएगा ए ढाका बांगलादेश में चटवा हिंद महासागर सम्मेलन आयोजित किया गया इसकी थीम क्या थी तो आप पार्टनर्शिप और पीस प्रोस्पेरिटी एंड अरी साइलेंट फ्यूचर यह इसकी थीम रखी गई थी और सबसे यादा थीम पूछी जाती है त देखिए आयोजन का हुआ है स्विजलेंड के दाबोस में संसकरन कौन सा था तो 53 वा संसकरन था इसकी थीम क्या रखी गई तो कॉर्परेशन इन फ्रेग्मेंटेड वर्ड यह इसकी थीम रखी गई थी 43 वा आशियान शिखर सम्मेलन 2023 कहां आयोजित हुआ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेशन है करेक्ट ऑप्चन हो जाएगा इसका ए जकारता इंडोनेशिया में 43 वा आशियान शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया देखिए थीम क्या थी आशियान मैटर्स इपी सेंटरम और ग वरतमान अध्यक्षे ली सिन लूंग और वरतमान सदस्य कितने हैं तो वह हैं ग्यारा ग्यारा देश इसके वरतमान सदस्य हैं ब्रुनेई कंबोडिया इंडोनेशिया लाओस मलेशिया मैनमार फिलिपिन सिंगापूर थाइलेंड वियतनाम और अब 11 सदस्य बन गया है भारत की द्वारा इसकी मेजवानी की गई है जिस भी सम्मेलन है उसकी अगर भारत ने मेजवानी की है तो आपके एक्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इसलिए आप उनको बहुत डीपली देखना देखे इसका संसकरण कब हुआ है 23 वा जाले कहां पर है बीजिंग चाइना में सेक्रेटरी जनरल कौन है वर्तमान में तो ब्लामिदीर नोरोव है और वर्तमान में महासचिव कौन है तो जांग मींग इसके वर्तमान महासचिव है जी ट्वैंटी सिकर सम्मेलन 2023 की अध्यक्षिता किस देश ने की करेक्ट भारत के द्वारा इसकी अध्यक्षिता की गई मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके अपकमिंग एक्जाम के लिए यह क्योंकि बहुत जादा पूछा जाएगा देखिए आयोजन इसका क्या था तो भारत मंडपम नई दिल्ली इसका आयोजन इस था इसका कौन सा संसक्रन थ इसका लोगो था खिलता हुआ कमल और इसकी थीम रखी गई थी वासुदेव कुटुम्बकम और वन अर्थ वन फैमिली वन फ्यूचर यह मोस्ट इंपॉर्टेंट थीम है आपको याद रखनी है क्योंकि यह पूछी जा सकती है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने अंतरा 14 साल के बाद दूसरी बार आयोसी सत्र की मेजवानी कर रहा है इससे पहले 1983 में नई दिल्ली में आयोसी के 86 सत्र का आयोजन किया था इस सत्र में लौस एंजलिस ओलंपिक 2024 में पांच नए खेलों को शामिल करने की मंजूरी दी गई है कौन से पांच नए खेलें तो क्रिके 2023 में पहले वैश्विक हलदी कॉंफरेंस की मेजवानी किस शहर ने की थी तो करेक्ट ओप्शन ही आपर हो जाएगा सफलता पूर्वक आयोजित किया गया तो यह मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपको याद रखना है क्योंकि यह पहला है और यह मुंबई में आयोजित किया गया था फरवरी 2024 को भारत उर्जा सप्ता के दूसरे संसकरन का उधगाटन किसके द्वारा किया गया करेक्ट ओप्शन हो जाएगा ए नरेंद्र मोदी के द्वारा फरवरी 2024 में भारत उर्जा सप्ता के दूसरे संसकरन का उधगाटन किया गया देखिए प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने गोवा में भारत उर्जा सप्ता 2024 के दूसरे संसकरन का उधगाटन किया है 2023 में विश्व स्वास्थ संगरटन WHO का प्रतम पारंपारिक औशदी वैश्विक सिखर सम्मेलन कहां आयोजित हुआ तो करेक्ट उप्शन है B गांधीनगर गुजरात में जो WHO है उसका पारंपारिक औशदी वैश्विक सिखर सम्मेलन आयोजित किया गया देखे पहला WHO पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक सिखर सम्मेलन सभी के लिए स्वास्त और कल्यान की और 17-18 अगस्त 2023 को गांधी नगर गुजरात भारत में आयोजित किया गया था तो ये most important है आपको ये याद रखना है वर्ष 2023 में विश्व के पहले artificial intelligence AI सुरक्षा शिखर सम्मेलन की मेजवानी किस देश ने की तो correct option हो जाएगा भी ब्रिटेन के द्वारा ये मेजवानी की गई थी देखें आयोजन कहां पर हुआ है ब्रिटेन के बेले चली पार्क में इस समेलन में कृत्रिम बुद्धिमिता की सुरक्षा और विनीमयन पर चर्चा की गई इस समेलन में सैयुक्त राज्य अमेरिका चीन भारत और यूरोपिय संग सहित 28 प्रमक देशों ने बेलचले पार्क घोशना पर हस्ताक्षर की तो most important है आपको याद रखना है भारत की और से अधिक्षिता किस ने की तो राजीव चंद्रशेखर ने भारत की और से इसकी अ सभा आयोजित की गई देखें इंटर पोल यानि के इंटरनेशनल पुलिस और गिनाइजेशन इसकी स्थापना साथ सितंबन 1923 में हुई है इसका मुख्याले लियॉन फ्रांस में स्थित है इसके वरतमान अध्यक्ष है एहमद नासर अल रहीसी और इसके वरतमान सदस्य है 195 कंट्री आपको याद रखना है तो दोस्तों यहीं पर हमारे 50 questions complete हो गए वीडियो पसंद आया होगा तो like and share जरूर कर दीजेगा अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बैल ऐकन जरूर प्रेस कर दीजेगा आज के ल लिए जय हिंद जय भारत